गांधी जी किस गोलमेज सम्मेलन में भाग लेने के लिए लंदन गए थे? सही जवाब होगा. Option B. दुवितिय गोलमेज सम्मेलन में. वर्ष 1923 में चितरंजन दास एवं मोतिलाल नहरु ने स्वराज पार्टी की स्थापना कहां पर की थी? सही जवाब होगा. Option B. इलाहबाद में. माई एक्स्पेरिमेंट विद्ट रुथ के रचनाकार कौन है? सही जवाब होगा. Option A. महात्मा गांधी. साइमन कमीशन का भारत आगमन किस वर्ष में हुआ था? सही जवाब होगा. Option B. 1928 में. कौन सा भारतिय स्वतंत्र भारत का पहला गवर्णर जनरल बना? सही जवाब होगा. Option C. C. राजगोपालाचारी. किस अधिनियम में पहली बार भारत के लिए संगीय संरचना प्रस्तुत की गई? सही जवाब होगा. Option C. 1935 का अधिनियम. स्वतंत्र भारत के प्रथम गवर्णर जनरल कौन थे? सही जवाब होगा. Option B. Lord Mountbatten. कांग्रेस ने भारत छोड़ो अंदोलन का प्रस्ताव किस वर्ष पारित किया? सही जवाब होगा. Option D. 1942 में. अंग्रेज पुलिस अफसर कैप्टेन सैंडर्स किस के द्वारा गोली से मारा गया था? सही जवाब होगा. Option D. भगत सिंग के द्वारा. निम्न लिखित में से किस वर्ष में मुस्लिम लीग ने एक प्रिथक राष्टर का संकल्प स्वीकार किया था? सही जवाब होगा. Option D. 1940 में. देश बंधु की उपाधिक किस से संबंधित है? सही जवाब होगा. Option B. चितरंजन दास से. वर्ष 1919 में जलियां वाला बाग हत्याकांड कहां पर हुआ? सही जवाब होगा. Option A. अम्रिटसर में. नमक सत्याग्रह किस वर्ष प्रारंब हुआ था? सही जवाब होगा. Option A. 1930 में. किसने कहा था? तुम मुझे खून दो, मैं तुम्हें आजादी दूँगा. सही जवाब होगा. Option A. सुभाष चंद्रबोस ने. महात्मा गांधी को सर्व प्रथम राष्ट्रपिता किस ने कहा था? सही जवाब होगा. Option C. सुभाष चंद्रबोस ने. असहियोग आंदोलन शुरू करने के समय भारत के वायसराय कौन थे? सही जवाब होगा. Option D. लॉर्ड चेम्स फोर्ड. जनरल डायर की हत्या किस ने की थी? सही जवाब होगा. Option C. उधम सिंहने. दीन बंधु के नाम से कौन विख्यात था? सही जवाब होगा. Option D. C. एफेंड्रेउज. गांधी जी ने किस कानून को काला कानून कहा था? सही जवाब होगा. Option A. रॉलेट एक्ट को. चंपारण सत्याग्रह के दौरान महात्मा गांधी के साथ कौन शामिल थे? सही जवाब होगा. Option C. राजेंद्र प्रसाद व अनुग्रह नारायन से हैं. वर्ष 1919 में पंजाब में हुए क्रूर अत्याचारों के विरोध स्वरूप ब्रिटिश सरकार से प्राप्त सर की उपाधी किसने लोटा दी? सही जवाब होगा. Option C. रवींद्रनाथ टैगोर ने. स्वराज पार्टी की स्थापना किस वर्ष की गई थी? सही जवाब होगा. Option D. 1923 में. जलियां वाला बाग के नर संहार के समय भारत का वायसराय कौन था? सही जवाब होगा. Option D. लॉर्ड चेम्स फोर्ड. निम्न में कौन सी पुस्तक जवाहर लाल नहरू द्वारा लिखी गई है? सही जवाब होगा. Option D. डिस्कवरी ओफ इंडिया. निम्न में किसे लोकप्रिय नाम लाल कुर्टी के रूप में जाना जाता है? सही जवाब होगा. Option C. खुदाई खिदमतगारों को. सही जवाब होगा. Option B. कांग्रेस के सदस्य नहीं थे.